तो ABP News लिमिट लेस हो गया है, ABP News आपको अब हर खबर हदों के पार जाकर दिखाएगा नए रूप, नए रंग, नए तेवार और नए कलेवर के साथ बात करते हैं किसान आंदोलन की जो अपने किस्वे दिन में दाके लो चुका है, थोड़ी देर में दिल्ली वालों की परेशानी बढ़ सकती है क्योंकि दिल्ली का एक और बॉर्डर बंद होने वाला है, किसानों ने दिल्ली नोईडा की बीच दिल्ला बॉर्डर को बंद करन दिल्ली का एक और बॉर्डर होगा सी नॉइडा दिल्ली जाने वालों की बढ़ी के मुश्किल भूट के बाद पिसान अंदुलन के तेवर अब और कड़े हो गए है महस चार दिन खुलने के बाद अब एक बार फिर दिल्ली नॉइडा का सबसे एहम बॉर्डर बंद कर देंगे किसान ये वही चिल्ला बॉर्डर है जिस पर बैठे किसानों के धड़े ने राजनाथ सिंग से मिलने के बाद आंदुलन वापस ले लिया था लेकिन अब उन्ही के दूसरे धड़े ने फिर से मोडचा संभालने का फैसला ले लिया है भारते किसान यूनियन टिकैद गुट ने आग सुबह 11 बजे चिल्ला बॉर्डर पूरी तरह बंद करने का एलान किया है इससे पहले भानु गुट ने चिल्ला बॉर्डर खोल दिया था ऐसे में सवाल उठने लगे हैं कि क्या किसानों के बीच तकरार शुरू हो गई है क्योंकि एक संगठन बॉर्डर खुलवा रहा है तो दूसरा संगठन बॉर्डर बंद करवाने की बात कर रहा है टिकैद गुट के तरफ से तो यहां तक कहा जा रहा है कि राजनाथ सिंग जैसे नेताओं को आगे आकर बात करनी चाहिए आपको याद दिला दें कि राजनाथ सिंग के ही कहने पर भानु गुट ने भी चिल्ला बॉर्डर से अपना अंदुलन बापस लिया था इस बीच क्रिशी बिल का समर्थन कर रही किसान संग्ठनों का किसानों से मिलने का सिलसिला भी लगातार जारी है भारती किसान यूनियन किसान गुट ने तो किसान आंदुलन को ही स्थगित करने का एलान कर दिया दरसल कल भारती किसान यूनियन की किसान गुट ने प्रिशी मंत्री नरिंद्र तोमर से मुलाकात की थी बैठक के बाद वो सरकार के जवाब से संतुष्ट हो गए और उन्होंने अपना अंदुलन स्थगित करने का एलान कर दिया कि खुछी की बात हमको यह लगी कि एक सीज कोई दित्य अपनी सुई बेशता है तो अपना टैय करता है मुले कोई जैकेट बेशता है तो यह अ गर्यूर utmost किसान तैनी कर पाता था पिछले अनिक वरसों से आज किसान अपने उत्पाधन का मूल ले तैय कर सकेगा हमें सरकार का हमें समर्थन करना चाहिए किसान गुट के आंदूलन वापस लेने की खबर सरकार के लिए बड़ी राहत देने वाली है भारती किसान यूनियन के सभी राष्टी और प्रादेशिक पदादिकारी उत्तर प्रदेश से यहां आए हुए हैं और उन्होंने इन तीनों करसी सुधार बिलों का बहुत तागत से समर्थन किया है ऐसे सुधार बिलों की अपेक्षा लंबे समय से थी हालां कि किसान निता बार-बार कह रहे हैं कि कानून का समर्थन करहे नेता उनके साथ कभी जुड़े ही नहीं थे उनका इस अंदोलन में कोई एहम रोल भी नहीं रहा वो जो कर रहे है वो अपने मर्जी से उनका निजी फैसला है और इस अंदोलन से उनका कोई तालुक नहीं है दूसरी तरफ प्रशासने भी तयारियां जोड शोड से शुरू कर दी हैं दिल्ली के बॉर्डर पर सुरक्षा वयवस्था बढ़ाई जा रही है वैसे भी दिल्ली के सभी बॉर्डर की ऐसी घेरा बंदी पहले कभी नहीं देखी गई दिल्ली के लगभग सभी बॉडर से आवा जाही ठप है इसका असर भले ही आपको दिखाई ना दे रहा हो लेकिन किसान अंदुलन पर जो ऐसो चैन का बयान सामने आये हैं उस पर्षपर ध्यान देना जरूरी है जान अंदुलन से रोजाना 3500 करोड का नुकसान हो रहा है मतलब किस दिन में करीब 75000 करोड का घाटा देश को लग चुका है उदारन के लिए दिल्ली की सबसे बड़ी आजाद पूर मंडी को ही देखिए इस मंडी में कभी पाव रखने तक की जगा नहीं होती थी लेकिन अब यहां सननाटा पस रहा है ऐसे में सवाल उठता है कि 75000 करोड का घाटा अभी कितना और बढ़ेगा कब तक दिल्ली की सिमाए सील रहेंगी कब तक दूसरे राजियों से देश की राजधानी में एंट्री पर ऐसी ही रोक रहेगी आखिर कब तक